हेलो दोस्तों EID thirteen drill machine. Drill machine में हैमर प्रॉब्लम हो रहा है। जब इस मशीन को कंक्रीट में कटिंग करते हैं ना, ड्रिल करते हैं, उसमें ड्रिल नहीं हो रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है हम आपको चला के दिखाते हैं।
সিমেন্টে চালাবো। দে আমাকে দে আমি চেক করে দিই।
मशीन में जो हैमर मोड होता है ना, घुमाने से हैमर होता है, हैमर काम नहीं कर रहा है। तो इसमें क्या ख़राब हुआ है हम आपको दिखाते हैं। देखिए इसमें दो बूस होता है, ऐसे होता है, इसमें साउंड ऐसे होता है। देखिए ऐसे घूमने से उसमें वाइब्रेशन होता है और वाइब्रेशन होने से इसमें हैमर काम करते हैं। ये मैनुअल हैमर होता है, impact hammer drill machine. तो इसमें एक ख़राब हो गया है, तो हमें इसको जो इसमें अंदर है उसको बाहर करने के बाद इसमें फिट करना है।
এরকম একটা বসানো থাকে এই ভিতরেটায়। তো এরকম বসানো থাকবে। এটা আমি স্প্রিংটা চেঞ্জ করে দেবো।
तो ये काम मैंने कभी नहीं किया था, मेरे को पता नहीं ऐसे सामान मिलते हैं।
এখানে লাগিয়ে দিলে মেশিনটা ভাইব্রেশন হবে।
तो मैं जहाँ से सामान ख़रीदता हूँ पावर स्टार Power Tools, वहाँ पे मैंने ऑर्डर दिया था और सामान मिल गया। मैंने एक सौ चालीस रुपया में ख़रीदा था, वन फोर जीरो में ख़रीदा था। इसमें ड्रिल चौक ख़राब हुआ है, हमें ओपन कर लेते हैं। ये खोलने का सही तरीका होता है, आपको ऐसे ही खोलना चाहिए, नहीं तो आप ठोक के खोलोगे तो बड़े से खोल नहीं पाओगे। कंपनी ऑप्शन होता है, इसमें आपको रेंज डालने के लिए एक कटिंग होता है, उसमें आपको लगाने के बाद आप ऐसे बड़े पाइप रेंज से मदद से आप खोल पाओगे। तो हमें बाहर करना है, तो इसमें जो सर्क्लिप दिया है उसको बाहर करना है, उसके बाद सैप को बाहर करना है। तो कैसे हम उसको बाहर करने के बाद इस फिटिंग करते हैं, कैसे काम करते हैं, आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। तो मैंने कभी नहीं किया था, मेरे को पता नहीं कैसे उसको खोलना है, तो कितना तकलीफ़ होता है। तो हम थोड़ा फास्ट में आपको दिखाएंगे, थोड़ा टाइम लगा था मशीन को काम करते हुए। हम बाहर करते हैं, देखिए इसमें ग्रीस सूख गया है तो ग्रीसिंग भी करना है। तो इसमें जो बड़े गियर है ना, उसको हमें सर्क्लिप को खोलने के बाद इसमें बाहर कर लेना है। तो हमें घुमा के भी चेक करके देख लेना है उसमें बेरिंग ख़राब हुआ है नहीं हुआ है। तो हम आउटर लॉक प्लस के मदद से इसमें सर्क्लिप को थोड़ा बाहर कर लेते हैं, बड़े करते हैं। बड़े करने के बाद हम इसको थोड़ा बाहर करना है, थोड़ा ऐसे ऊपर उठने की कोशिश करते हैं।
तो फिर से हमें इसको थोड़ा टाइम लगता है, कभी कभार जल्दी उठ जाता है। उसमें आपको सावधानी बरतने के बाद उसको खोलना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा प्रेशर से वो टूट सकता है। सर्क्लिप को सेफ्टी से खोलना है। तो बढ़िया से ओपन हो गया है। उसके बाद आपको ऐसे करके सामान के ऊपर रख के इसको ठोकने से बढ़िया से ओपन हो जाता है। देखिए बड़े से ओपन हो गया, इसमें एक अंदर वाशर रहता है, तो वाशर को आपको बाहर कर लेना है। देखिए इसमें कैसे क्या से वो फिट होता है। देखिए ये जो नीचे वाला बूस है ना, उसको हमें बाहर करना है। पहले हमें को सैप को बाहर कर लेना है, तो ठोक के बाहर करना है। तो नीचे हमें कुछ पाइप से उसको बैठाना है धीरे से, उसके बाद ठोकने से बाहर हो जाएगा। तो हमें इसको पहले इसमें जो सर्क्लिप होता है ना, इनर सर्क्लिप से हमें इसको ओपन करना है। तो धीरे से ओपन करना है, ओपन हो गया। उसके बाद इसमें एक रबर रहता है, तो रबर को भी आपको बाहर कर लेना है। तो इसमें हम नीचे ऐसे बैठा लेते हैं, तो जो बैरिंग होता है ना नीचे चला जाएगा। जो पाँच किलो हैमर का जो टूल होल्डर सेट है, उसमें जो हम हाथों से पेश करके बीट को बाहर करते हैं, वो ख़राब हो जाने के बाद हम इसको यूज़ करते हैं। तो आपको वही सामान से आप यूज़ कर सकते हो, बहुत ही सख्त होता है। तो देखिए हम इसमें बाहर कर लिया है। तो नीचे वाला हिस्सा में ऐसे रहते हैं। देखिए ये मेरा हाथ में नया है, तो इसी को फिटिंग करना है। ये दोनों ख़राब हो गया है। देखिए ये वाला हिस्सा गियर बॉक्स के अंदर है, तो हमें उसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसमें हम फिटिंग करेंगे। तो आपको एक काम किसी ने शायद अभी तक नहीं दिखाया है, तो मैंने, मेरे को भी पता नहीं है ऐसे कैसे खोलना है, मेरे को पता नहीं है कौन सा साइड में इसको घुमाने से खोल जाएगा। मैं दोनों साइड से घुमाने की कोशिश किया है, बहुत टाइम लगे है। तो हम आपको जो सच्चाई है पूरा सच्चाई दिखाएंगे, थोड़ा फास्ट में दिखाएंगे, थोड़ा टाइम लगा था। देखिए मेरे को पता नहीं है उसमें कैसे खोलना है। तो हम जो कटिंग मशीन का रेंज है और बहुत लंबे पत्ती होता है, तो हमें बाद में जो खोलेंगे ना उसमें टूल्स हम तैयार कर लेंगे। तो अभी तो मेरे पास टूल नहीं है, तो जो सामान रहता है उसी से खोल के हमें बाहर करना है। देखिए मेरा जो पुलर है, पुलर से मदद से इसको बढ़िया से पकड़ लेते हैं। उसके बाद हम इसमें जो सिलाई रेंज है उसी मदद के प्रेशर से हम घुमाने की कोशिश करते बढ़िया से खोल जाएगा तो ठीक है, खोल नहीं रहा है, बहुत ही सख्त से उसको फिटिंग किया है। मैंने सोचा था घुमाने से खोल जाएगा, वो कुछ ऐसे ही उसमें काट है तो बड़े से पैचकस चलने से वो बढ़िया से खोल जाएगा, तो ऐसे खोल नहीं रहा। तो उसको ठोक के हम खोल नहीं पाएंगे, उसमें थ्रेड है। तो हम धीरे से दोनों साइड से उसको ठोके हैं, जैसे सी एम फोर मार्बल गाड़ी का हाउसिंग का बैरिंग ओपन होता है ना, ऐसे करके। तो दोनों साइड से मैं कोशिश कर रहा था एक साइड से घूम जाए, तो उसके बाद मैंने देखा एक साइड से वो बढ़िया से घूम रहा है, ऐसे साइड से मेरे को खोलना है। देखिए उसमें थोड़ा सा ठोकने से वो घुमा है, तो इसमें हम थोड़ा स्लो कर लेते हैं आपको दिखाने के लिए।
देखिए उसमें घूम रहा है, तो इसी साइड से आपको घुमा के खोलना है। तो हम आपको दिखा दिया कैसे खोलना है। तो आपको काम सीखने के बाद बड़े से आप काम कर पाओगे, आपको तकलीफ नहीं होगा। तो मैं भी कभी भूल जाएंगे तो मेरा वीडियो देख के मैं दोबारा से काम कर सकता हूँ।
আজকে যে খোলানো লোককে দেখিয়ে দিচ্ছি, ঠিক আছে? এটা এদিকে ঘুরবে, হ্যাঁ?
कभी कभार ये काम होता है। मैंने जितने भी वीडियो बनाया है आपके लिए भी अच्छा होता है, मेरे लिए भी अच्छा होता है। क्यों मेरे को भी याद नहीं रहा था, तो मेरा वीडियो हम खुद देख के काम कभी कभार करते हैं। देखिए बाहर हो गया है, तो हमें नया सामान को इसमें फिट करना है। तो इसमें ये ख़राब हो गया है, देखिए इसमें थ्रेड रहते हैं। तो खोलने का तरीका नहीं पता था, इसी वजह से थोड़ा टाइम लग रहा था। अभी टाइम नहीं लगेंगे तो बढ़िया से खोल पाएंगे। सेम है। तो आपको एक चीज़ हम बताए थे, सभी जो टूल्स होता है ना, सभी टूल्स मार्केट में खरीदने को मिलते हैं। हम, हम सभी चीज़ को कहाँ से मिलते हैं पता नहीं होता, इसी वजह से हम उसको चेंज नहीं कर पाते। मैंने कलकत्ता में एक शॉप पता चला है, स्टार पावर टूल्स, वहाँ से जो भी मशीन का पेयर पास ना सब कुछ मिलता है। एक फ्रेंड ने मेरे को बोला, कमेंट में बताया, जो EID 13 machine है ना, उसमें जो जहाँ पे घुमा के हम उसमें हैमर मोड़ को कम ज़्यादा करते हैं, वो फाइबर का लगा हुआ है। सस्ते वाला जो मशीन है उसमें फाइबर रहता है। वो फाइबर होने से उसमें जब भी बैरिंग हम ओपन करते हैं बहुत तकलीफ देता है, कभी कभार वो ख़राब भी जल्दी जल्दी हो जाता है। तो उसको चेंज कर सकते हैं, हाँ वो चेंज कर सकते हैं। तो मैंने, मेरे को पता नहीं था। देखिए इसमें खोल गया है, हम बढ़िया से इसको खोल लिए हैं। तो इसमें थ्रेड होता है, इसमें एक वाशर भी रहता है। तो वाशर के ऊपर हम इसमें फिटिंग करते हैं, तो बढ़िया से फिटिंग भी हो जाता है। देखिए तो इसमें हम नया वाला सामान इसमें फिटिंग करेंगे। ये तो पुराना है, पुराना यहाँ पे फिटिंग हुआ था, तो हम इसमें नया वाला ले लेते हैं। देखिए नया है, सेम है, तो इसी को हमें फिटिंग करना है। तो इसमें जब फिटिंग करेंगे ना, हम थोड़ा ग्रीसिंग करने के बाद इसमें फिट कर लेंगे। सेम क्वालिटी है, इसमें हम ठोक के इसको खोले हैं। तो आपको इस साइड से घुमा के खोलना है। तो कैसे उसको फिट करना है, जब फिटिंग करें आपको फिर से दिखाएंगे। आपको ये चीज़ ऐसे घुमा के आपको फिटिंग करना है। तो इसमें हम ग्रीसिंग करने के बाद इसमें फिटिंग करेंगे। सामने वाला जो थ्रेड है ना, वो मैंने पूछा था, स्टार पावर टूल्स कोलकाता का शॉप है, वहाँ से आपको ख़रीदना है। ये सामान वहाँ से मैंने ख़रीदा है। तो सत्तर रुपया में, पचहत्तर रुपया में मिल जाएंगे।
सेवेंटी फाइव रुपया में आपको खरीदने को मिलेंगे। ये मेरे एक सौ चालीस रुपया में किया है, ख़रीदा है। तो खरीदने का रेट में बताया है। तो इसमें आपको फिटिंग करना है, आपको कितना रुपया उसमें खर्चा आ रहा है। तो सब कुछ जोड़ के आप पचास रुपया जोड़ के हम इसको बेच सकते हैं। तो ऐसे हम इसको फिटिंग कर रहे हैं हाथों से मदद से। तो आप हाथों से मदद से इसको फिटिंग करने के बाद छोड़ देना तो जब चलेगा और ज़्यादा टाइट हो जाएगा। फिर उल्टा रहता है। इस साइड से आपको उसमें टाइट करना है, कैसे इसको खोलना है आपको देखा दिया तो इसमें ऐसे बैठेगा, इसमें काम करेगा। देखिए जब हम फिटिंग करेंगे ना, आपको दिखाएँगे कैसे इसको फिटिंग करना है, कौन सी साइड में खोलना है। तो ये बूस इसमें फिट होगा। तो हाथों से हम टाइट कर लेते हैं। टाइट करने के बाद जब मशीन को हम चलाएँगे और ज़्यादा टाइट हो जाएगा। इसमें उल्टे थ्रेड होता है। देखिए हम आपको, मैं भी पहली बार काम कर रहा हूँ, मेरे को भी पता नहीं था इसमें कैसे काम करना है, तो हम भी बढ़िया से देख लेते हैं। तो बाद में जब भी हम खोलेंगे तो बढ़िया से हम खोल पाएंगे। आ, हाथों से हम इसको घुमा के टाइट कर रहे हैं ना, तो बढ़िया से घुमा नहीं पा रहे हैं। तो हम थोड़ा पास में आपको दिखा दे। देखिए ऐसे करके आपको इसको खोलना है। देखिए ऐसे घुमाने से खोलेगा, नीचे जा रहा है, ठीक है। और ऐसे करके आपको टाइट लग करना है, तो ऊपर उठ रहा है ना, तो थ्रेड बढ़िया से फिटिंग हो रहा है। तो ग्रीस करने के बाद हम इसको फिटिंग करेंगे, तो जब भी हम खोलेंगे बढ़िया से खोल पाएंगे। देखिए ऐसे करके हम इसको टाइट कर लिया। तो उसके बाद हमें क्या करना है, तो रेंज से भी हम थोड़ा टाइट कर लेते हैं, बढ़िया से टाइट हो जाएगा। तो इसको खोलने का मेरे को टूल्स नहीं था, तो हम जहाँ से सामान खरीदे वहाँ से पूछेंगे इसको खोलने का कोई टूल है तो आप मेरे को दे देना, बढ़िया से हम इसमें ओपन कर पाएंगे। नहीं तो जैसे ठोक के खोलते हैं, देखिए इसमें एक वाशर रहता है, उसके बाद स्प्रिंग रहता है। तो ये बूस को हमें बाहर करना है, तो बहुत प्रेशर से फिटिंग होते हैं। तो हम पहले इसको हैमर से ठोक के खोलते थे। हैमर से ठोक के खोलने से जहाँ पे हम बूस फिटिंग करते हैं ना, स्पैंडल है, स्पैंडल ख़राब हो जाता था। अभी हाइड्रोलिक पेस्ट से मदद से हम खोलेंगे, बढ़िया से ओपन हो जाएगा, मशीन ख़राब नहीं होगा। देखिए इसमें हम इसमें कुछ पाइप दे दें, बढ़िया से हम इसको खोल लिए हैं हाइड्रोलिक पेस्ट से। देखिए बड़े से बाहर हो गया, थोड़ा पेस्ट से प्रेशर देने से बाहर हो गया था, हम आपको दिखा नहीं पाए, तो कैमरा को फिर से सेट करना था। तो इसमें बेरिंग ख़राब हुआ है, हम इसमें नया बेरिंग डालेंगे। बेरिंग का साइज है six double zero two, six double zero two, ये बेरिंग इसमें फिट होता है। तो हम नया बेरिंग ले लेते हैं, एस एच कंपनी का बेरिंग है।
तो हम ज़्यादा यूज़ ए कंपनी के बैरिंग यूज़ करते हैं, सस्ता भी होता है। आपको जो बैरिंग अच्छा लगा आप यूज़ कर सकते हो। बैरिंग का साइज़ है सिक्स डबल ज़ीरो टू। तो बैरिंग इसमें प्ले रहता है, क्यों प्ले रहता है, इसमें आगे पीछे होता है। तो ये देखिए ये बूस है, पुराना वाला बूस और नया वाला बूस। तो पुराना वाला बूस कितना ख़राब हुआ है आप देखिए। देखिए इसमें थ्रेड जो है ना बहुत ही ज़्यादा ख़राब हुआ है। तो नया वाला बूस बिल्कुल सही है, तो इसी वजह से इसमें वाइब्रेशन नहीं हो रहा था। तो हमें इसको फिट करना है। फिर हम हाइड्रोलिक पेस्ट से मदद से इसमें फिटिंग करेंगे। तो नया वाला हम उसको ऐसे फिटिंग कर लेते हैं। तो इसमें हम दोनों छोटे छोटे जो पाइप होता है ना, आगे एक पाइप देना है, पीछे एक पाइप देना है। तो देखिए इसमें थ्रेड है ना, थ्रेड के आर पार चला जाएगा। ऐसे कुछ आपको पाइप लेना है और ऊपर की ओर ऐसे रखना है जो सैप के आर पार चला जाए। उसके बाद हाइड्रोलिक पेस्ट से हम इसको फिटिंग कर लिए। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया। तो हम फिटिंग कर लिए। फिटिंग करने के बाद बैरिंग जो है ना कितना प्ले होता रहता है हम आपको देखा जाए। देखिए बड़े से फिटिंग हो गया है। तो ऐसे प्ले रहता है आगे पीछे होता है। जो थ्रेड होता है ना उसी को हम घुमा के आगे पीछे करते हैं। तो आपको पाइप से इसको फिटिंग करोगे ना इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, नहीं तो हैमर से ठोक के फिटिंग करोगे ना, हैमर से ठोकने से उसका आगे वाला सैप ख़राब हो जाता है। तो आपको जो भी काम करना है सही टूल से आप करोगे तो उसमें सामान ख़राब कम होगा। तो स्प्रिंग पहले हम इसमें फिटिंग कर लेते हैं, उसके बाद इसमें वाशर डालेंगे, उसके बाद हम मशीन को फिटिंग कर सकते हैं। तो हम इसको बैरिंग को बढ़िया से फिटिंग कर लेंगे। तो इसमें हम इसमें फिट कर लेते हैं। तो इसको ऐसे बैठाने के बाद हम इसमें पाइप लेंगे, आउटर पाइप, आउटर से इसको ठोक के बैरिंग को बैठाना है। तो इनर में नहीं ठोकेंगे, नहीं तो क्या करेंगे आप जो जहाँ पे स्पैंडल है ना, स्पैंडल में आप ठोक के बैरिंग को बैठा देंगे, वो गलत तरीका होता है। तो जहाँ पे आपको बैठाना है तो इसमें आउटर में पेश होके इसमें बैठ रहे हैं, तो आपको आउटर में ठोक के इसको बैठाना है। देखिए जो सही काम है ना आपको हम शेयर कर रहे हैं, सिखा रहे हैं, तो आपको गलत काम नहीं करना। तो आप जब भी इसके ठोक के फिटिंग करें ना, बैरिंग ठोकने से ख़राब हो जाएगा। तो आपके काम चलाने के लिए आप कुछ भी काम कर देते हो, आपको ऐसे नहीं करना है। तो अपने फ़ायदा के लिए आपको कुछ भी काम नहीं करना है। जो थ्रेड में थ्रेड लॉक हो रहा है तो इसको थोड़ा ऊपर उठा लेंगे, बढ़िया से मूव करेगा, बढ़िया से मूव हो रहा है। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें जो रबर है उसको फिटिंग करने के बाद इसमें इनर लॉक प्लस से हम इसमें लॉक कर लेंगे, बढ़िया से लॉक हो जाएगा। देखिए इसमें हम इसमें सेट कर लेते हैं, बड़े से फिटिंग भी हो गया है, बड़े से मूव कर रहा है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, इसमें वाशर में इसमें डालेंगे, वाशर हम इसमें गियर को फिटिंग कर लेंगे।
जैसे गियर फिटिंग था, आपको ऐसे ही गियर को फिटिंग कर लेना है। तो वो जो वाशर है ना, वाशर का काम होता है, वाशर फेंकने के बाद इसको फिटिंग करेंगे, गियर के साथ घिसता रहेगा तो गियर ख़राब हो सकता है और टाइट भी हो सकता है। तो हम थोड़ा फास्ट में कर लेते हैं। तो थोड़ा बड़ा हो गया था, हम छोटा करने के लिए थोड़ा फास्ट में आपको देखा रहे हैं। तो आपको इसको बैठाने के बाद इसमें जो इसमें सर क्लिप है ना, हम इसमें बड़ा किया था। बड़ा करने के बाद वो बढ़िया से खोल जाता है, थोड़ा छोटा छोटा कर लेते हैं। सभी वीडियो में जैसे काम करते हैं वैसे ही हमें ये काम करना है। तो इसमें ग्रीसिंग नहीं था, बढ़िया से साफ़ सफाई करने के बाद हम इसमें ग्रीसिंग कर लेते हैं। मेरे जो भी काम करते हैं ना, सभी काम में आपको एक चीज़ देखने को मिलता है, मशीन को बढ़िया से साफ़ सफाई करते हैं, उसके बाद हम फिटिंग करते हैं। तो आपको बढ़िया से साफ़ सफाई करना चाहिए, तो मशीन का जो पुराना वाला ग्रीस है बाहर हो जाएगा, बढ़िया से आप ग्रीस कर सकते हो, मशीन बढ़िया से चलेगा। नहीं तो पुराना वाला ग्रीस रहने से उसमें नया ग्रीस लगोगे तो उसमें काम क्या करेगा, वो पुराना वाला ग्रीस के साथ नया मिक्स होते पुराना हो जाएगा। तो इसमें चौक भी ख़राब था, हमें इसको चौक भी नया डालना है। तो ग्रीसिंग कर लेते हैं, ग्रीसिंग करने के बाद हम इसमें चौक को फिटिंग कर लेते हैं। तो चौक हम घुमा के चलाएंगे ना, वो टाइट हो जाएगा। अभी हम हैमर को टेस्टिंग करके दिखाएंगे, लकड़ी पे रख के हम चलाएंगे। अब देख, इसमें हैमर काम नहीं हो रहा है, तो हैमर मोड हम ऑन कर रहे हैं, अंदर डाल देंगे ना तो हैमर काम करना स्टार्ट करेगा। देखिए देखिए हैमर काम कर रहा है। तो हम यहाँ थोड़ा बाहर कर लेते हैं, नॉर्मल मोड में आ जाए। इसमें जो हैमर प्रॉब्लम था वो ठीक हो गया है। तो आपको ऐसे करके काम करना है। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करना, कमेंट करके बताना मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। मेरे से जितना हो पाएगा हम कोशिश करके आपको नया नया काम सिखाने की।